हाय एवरीवन, मैं सुहानी और लायरा की तरफ से भी आप लोगों को welcome है मेरे चैनल पे। तो ये है मेरी क्यूट सी लायरा और हम दोनों आज आप लोगों के साथ share करेंगे कि आप किस तरीके से अपने open pores का प्रॉब्लम जो है ख़त्म कर सकते हो हमेशा के लिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और हाँ गाइस, वीडियो आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं, अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो इस वीडियो को एक लाइक आप कर देना। तो चलिए फटाफट से हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले हम करेंगे अपने फेस को स्क्रबिंग। उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है चावल का पिसा हुआ आटा। ये बहुत ही अच्छा एक नेचुरल स्क्रबर होता है, आपको कोई भी महंगा स्क्रबर खरीदने का ज़रूरत नहीं है। तो आपको यहाँ पे ऐड करना है गुलाब जल यानी रोज़ वाटर। आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हो, अगर आपके पास रोज़ वाटर है तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद यहाँ पे हम एक टमाटर काट लेंगे और यानी कट कर लेंगे और उसके बाद उसमें उसका जो है पल्प यानी उसका जूस जो है उसमें ऐड कर देंगे ताकि एक बहुत ही अच्छा होममेड स्क्रबर बनके तैयार हो जाए। तो ये स्क्रबिंग को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक अच्छा सा मिक्सचर जो है तैयार कर लेंगे। उसके बाद जो है हम अपने फेस पे इसको अप्लाई करेंगे। धीरे धीरे जेंटल तरीके से आपको अप्लाई करना है यानी स्क्रब करना है। स्क्रबिंग में कभी भी आपको हड़बड़ाना नहीं है, वरना आपके स्किन में बहुत ज़्यादा हार्म हो सकता है, आपके स्किन में रेडनेस पड़ सकते हैं या बहुत ज़्यादा आपका स्किन जो है सेंसिटिव हो सकता है। इसीलिए ध्यान रखें, कभी भी स्क्रबिंग करते वक्त बहुत ही जेंटल तरीके से अपने हाथों से करें, कभी भी इसको फास्ट फास्ट ना करें, बहुत ही स्लोली और धीरे से इसको स्क्रब करें। ये जो स्क्रबर है बहुत अच्छा नेचुरल है जो आपके स्किन को बहुत अच्छे तरीके से स्क्रब करता है। जितना भी है डेड सेल्स को, वाइट हेड को, ब्लैक हेड को निकाल देगा और आपके स्किन को ये डैमेज भी नहीं करता है। सो गाइस, हमने यहाँ पे फेस को वॉश कर लिया है स्क्रबिंग के बाद। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे यानी अप्लाई करेंगे अपने फेस पे फेस पैक, जो आपके large pores को, open pores को क्लोज़ करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो यहाँ पे हमने लिया है बेसन और इसमें ऐड किया है कस्तूरी हल्दी। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी नहीं है तो आप अपने किचन वाला हल्दी भी ऐड कर सकते हो। तो ये जो मैंने ऐड किया है फ्रेश एलोवेरा, मैंने इसको फ्रिज में रखा था इसलिए इसका पल्प जो है बहुत आसानी से निकल गया। तो आप भी इस तरीके से रख सकते हो जिससे पल्प जो है बहुत इजीली निकल जाता है। तो यहाँ पे मैंने ऐड जो ये एलोवेरा कर लिया है और साथ में मैंने यहाँ पे ऐड और एक चीज़ किया है, वो है कटा हुआ टमाटर, और इसका बहुत अच्छा एक पेस्ट जो है तैयार कर लिया है। ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो है आपके open pores को क्लोज़ करने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं।
बेसन जो है नेचुरली आपके स्किन को ब्राइटन अप करता है। रोज़ वाटर जो है आपके स्किन को बहुत अच्छे तरीके से हील करता है, open pores को क्लोज़ करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। एलोवेरा भी आपके पोर्स को क्लोज़ करते हैं। बहुत अच्छे अच्छे विटामिन्स होते हैं जो आपके स्किन को बहुत अच्छे तरीके से ट्रीट करते हैं। एलोवेरा जो है एक स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बहुत बड़ा मतलब वरदान है। अगर आप एलोवेरा लगाते हो अपने स्किन में कंटिन्यू तो आपको बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे साथ में हमने ऐड किया है हल्दी, जो आपको स्किन में किसी तरीके का बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने नहीं देता है, एक्ने पिंपल्स को ठीक करते हैं और ये पोर्स को भी क्लोज़ करने में मदद करते हैं। तो यहाँ पे हम मिक्सचर को तैयार करके अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लेंगे। और ध्यान रखें आपको नेक तक भी अप्लाई करना है। मैंने हाई नेक पहना हुआ है इसलिए मैंने अप्लाई नहीं किया है, लेकिन नहाने से पहले आप जब भी अपने चेहरे पे फेस पैक लगाएं हमेशा अपने नेक पे भी अप्लाई कर लें। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे अप्लाई कर लिया है और इसको हम 25 से 30 मिनट के लिए कुछ इस तरीके से छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे अपने फेस को ठंडे पानी से वॉश कर लिया है और एक हमारा सबसे फाइनल स्टेप जो है और बहुत ज़रूरी, हम अपने फेस पे अप्लाई करेंगे ये रोज़ वाटर यानी गुलाब जल। गुलाब जल से आपको अपने फेस पे अप्लाई करना है, डैब डैब करते हुए अपने चेहरे पे सोक कर लेना है। इससे आपके पोर्स का प्रॉब्लम जो है डेफिनेटली ख़त्म हो जाएगा। अगर आप स्टेप कंटिन्यू दो से तीन हफ्ता करते हो तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, अगर आपको ये रेमेडी अच्छा लगा हो, इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करके देखें और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलते हुए बहुत जल्दी एक अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। गाइस, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना।